केसरिया बुद्धा स्तूपा विश्व के सबसे बड़े बौद्ध स्तूप केसरिया के बारे में आप कितना जानते हैं? अगर नहीं जानते हैं तो जान लीजिए ये खास बातें। केसरिया भारत का पूर्वी राज्य बिहार अपने वृहद और बेहद खूबसूरत इतिहास के लिए जाना जाता है। ऐतिहासिक और सांस्कृतिक रूप से बिहार एक महत्वपूर्ण जगह है, जहां आज भी काफी पुराने अतीत से जुड़े कई प्राचीन अवशेषों को देखा जा सकता है। बिहार का नालंदा प्राचीन शिक्षण संस्थानों और विष्णुगुप्त जैसे बुद्धिजीवियों के लिए हमेशा से जाना जाता रहा है। पटना, बोधगया, राजगीर आदि तो यहाँ के विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल हैं ही, लेकिन इसके अलावा आज हम आपको चंपारण स्थित एक प्राचीन स्मारक के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसका नाम है केसरिया स्तूप, जो विश्व के सबसे बड़े प्राचीन बौद्ध स्तूप के नाम से प्रसिद्ध है। केसरिया स्तूप का इतिहास। केसरिया स्तूप एक प्राचीन धरोहर है जो विश्व के सबसे बड़े प्राचीन बौद्ध स्तूप के नाम से प्रसिद्ध है। जानकारी के मुताबिक इस स्तूप को सम्राट अशोक महान ने बनवाया था। इतिहास और कला में दिलचस्पी रखने वालों के लिए यह एक महत्वपूर्ण स्थल है। यहाँ भारतीय इतिहास के कई अहम पहलुओं को समझा जा सकता है। रिकॉर्ड में दर्ज तारीख के के मुताबिक यह विशाल स्तूप तीसरी शताब्दी से ताल्लुकात रखता है। इस प्राचीन स्थल को पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग के ओर से उन्नीस सौ अट्ठावन में खोजा गया था। सर्वेक्षण का पूरा काम पुरातत्वविद के मोहम्मद की देखरेख में हुआ। सर्वेक्षण से पहले इस स्थल को प्राचीन काल का शिव मंदिर माना जा रहा था, लेकिन खुदाई के दौरान यहाँ प्राचीन काल की कई अन्य चीजें मिली, जिनमें बुद्ध की मूर्तियां, तांबे की वस्तुएं, इस्लामिक सिक्के आदि, जिसके बाद से इसे बौद्ध स्तूप माना गया है। केसरिया स्तूप को देखने इतिहास के प्रेमी खूब आते हैं। यहाँ की यात्रा कई उद्देश्यों को पूरा करने के लिए भी की जा सकती है। अगर आप एक इतिहास प्रेमी हैं और प्राचीन स्थलों की सैर करना चाहते हैं तो आपको यहाँ ज़रूर आना चाहिए। बौद्ध धर्म में रुचि रखने वाले पर्यटक इस स्थल की सैर कर सकते हैं। अगर आप भी यहाँ आएंगे तो यह आपके लिए एक खास मौका होगा जब आप विश्व के सबसे बड़े बौद्ध स्तूप को करीब से देख पाएंगे। केसरिया की यात्रा उन पर्यटकों के लिए भी खास है जो बिहार के ऐतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व को समझना चाहते हैं। कुछ नया जानने वालों के लिए भी यह एक शानदार जगह है। आसपास के आकर्षण। केसरिया स्तूप के अलावा आप यहाँ आसपास बसे पर्यटन स्थलों की सैर का आनंद ले सकते हैं।
भगवान बुद्ध जब महापरिनिर्वाण ग्रहण करने कुशीनगर जा रहे थे तो वह एक दिन के लिए केसरिया में ठहरे थे। जिस स्थान पर पर वह ठहरे थे उसी जगह पर कुछ समय बाद सम्राट अशोक ने स्मरण के रूप में स्तूप का निर्माण करवाया था। इसे विश्व का सबसे बड़ा स्तूप माना जाता है। वर्तमान में यह स्तूप 1400 फीट के क्षेत्र में फैला हुआ है और इसकी ऊंचाई इक्यावन फीट है। अलेक्जेंडर कनिंघम के अनुसार मूल स्तूप 70 फीट ऊंचा था। पूर्वी चंपारण जिला की भौगोलिक, ऐतिहासिक एवं पुरातात्विक विरासत युगों से रही है, परंतु उन्नीस सौ अट्ठानवे में पुरातत्व अन्वेषण विभाग द्वारा केसरिया में उत्खनन के बाद दुनिया का सबसे ऊंचा बौद्ध स्तूप मिलने के बाद बिहार ने अपने अतीत का गौरव फिर से प्राप्त कर लिया। केसरिया बौद्ध स्तूप की ऊंचाई आज भी 104 फीट है, जबकि इंडोनेशिया स्थित विश्व प्रसिद्ध बोरोबुदुर जावा बौद्ध स्तूप की ऊंचाई 103 फीट है। ये दोनों स्तूप छह तल्ले वाला है, जिसके प्रत्येक दिवाक खंड में बौद्ध की मूर्तियां स्थापित है। स्तूप में लगी ईंटें मौर्यकालीन हैं। सभी मूर्तियां विभिन्न मुद्राओं में हैं। एक हजार आठ सौ इकसठ से बासठ में इस स्तूप के संबंध में जनी कनिंघम ने लिखा है कि केसरिया का यक स्तूप दो सौ ई शून्य से सात सौ ई शून्य के मध्य कभी बना होगा। चीनी यात्री फाहियान के अनुसार केसरिया के देवरा स्थल पर भगवान बुद्ध अपने महापरिनिर्वाण के ठीक पहले वैशाली से कुशीनगर जाने वक्त एक रात का विश्राम किया था तथा साथ आए वैशाली के भिक्षुकों को अपना भिक्षा पात्र प्रदान कर कुशीनगर के लिए प्रस्थान किया। आज केसरिया बौद्ध स्तूप देखने विदेशों से हजारों हजार पर्यटक एवं बौद्ध भिक्षुक रोज आते हैं। दोस्तों, बुद्ध से जुड़े और जानकारी पाने के लिए वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों को भी भेजो। जय हिंद।